दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ चंद्रकला की रेसिपी, जो कि चाँद जैसी गोल गोल बनती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। इसे आप दो से तीन महीने तक स्टोर भी कर सकते हो। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको लेना है बादाम और लेने हैं काजू। ले करके आप इसको बस कुछ ना करें, इसको काट लें दरदरा सा, या फिर आप इसको कूट लें, ठीक है। बहुत ज़्यादा बड़े कड़ नहीं रहने चाहिए। तो मैंने यहाँ पे काजू भी काट लिया है और मैं यहाँ पे बादाम भी काट लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काजू मैंने बिल्कुल बारीक कर लिए हैं और अब यहाँ पे मैं बादाम काटूंगी। दोस्तों, ये दीपावली के टाइम पर आप इसको बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी होती है, जूसी होती है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से काजू और बादाम काट काट लेने हैं। काटने के बाद में अब इनको हमें बस कुछ नहीं करना है, इनको हमें करना है फ्राई। फ्राई करने के लिए आपको लेना है घी। तो आप करीबन एक छोटा चम्मच घी डाल दें। घी नहीं है तो कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। तो अब मैंने यहाँ पे घी थोड़ा सा टिकला लिया, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब इसमें हमें डाल देने ये ड्राई फ्रूट्स यानी कि बादाम और काजू। अब इसको हमें क्या करना है, बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा मत भूनना, ठीक है। अब इसके बाद में ये देखिए काजू बादाम भुन गए हल्के से। अब इसमें हम डाल देंगे किशमिश, और ये भी हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं मालूम चले इसका स्वाद ही चला जाए। तो चलिए अब इसको हल्का सा भून लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे मावा, ठीक। तो मावा आप इसको आप चाहें तो एक कप डालिए, दो कप डालिए, जैसे भी आपकी मर्ज़ी हो। यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ कप मावा डाल दिया है, यानी खोया डाल दिया है। और इसको मैं थोड़ा सा पका लूँगी, यानी कि थोड़ा सा गर्म कर लूँगी अच्छे से। अब यहाँ पे ये मावा हमारा तैयार हो गया है। इसको हम रख देंगे प्लेट में फैला करके ठंडा करने के लिए। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप सभी लोग आए हैं Namrata Bhadauria cooking blog channel पर, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और दोस्तों में शेयर कर देना। यहाँ पे जो खोया है वो ठंडा हो रहा है, तब तक हम क्या करेंगे, इसकी बनाएंगे चाशनी। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक कटोरी चीनी और इसमें हम डाल देंगे, अगर कप से नापेंगे तो एक कप चीनी और इसमें हम डाल देंगे पानी। मैंने यहाँ पे बराबर क्वांटिटी में पानी डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, इसको उबाल लेना है। अब यहाँ पे उबालने में थोड़ा सा आपको टाइम देना होगा, करीबन आपको पाँच मिनट लगेगा इसको पकाने में, इसको उबालने में, तो ये खुद ब खुद गाढ़ा हो जाएगा। अब फ्लेवर के लिए इसमें हम डाल देंगे इलायची। तो यहाँ पे मैंने दो इलायची लिया है, इसको तोड़ करके इसमें हम डाल देंगे। आप चाहें तो कूट करके भी डाल सकते हो। अगर आपके पास में केसर हो तो वो भी आप इसमें थोड़ा सा डाल सकते हो। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो मेवा हमने लिया था, मेवा ठंडा हो चुका है। ठंडे मेवा में अब हमें डालना है यहाँ पे इलायची पाउडर। तो मैंने आधा चम्मच इलायची पाउडर ले लिया है, आप चाहे तो घर में कूट करके उसको डाल सकते हैं। अब यहाँ पे डालेंगे हम चीनी पाउडर यानी कि शुगर पाउडर। तो शुगर पाउडर आप डालें यानी शक्कर का बूरा इसमें डालें तो मीठा अगर आप ज़्यादा खा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा डाल लीजिए और कम पसंद करते हैं तो कम डालिएगा। ये जो मेजरमेंट मैं आपको बता रही हूँ बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप इतनी चीनी डालेंगे, जैसे कि मैंने एक कप मावा लिया था तो मैंने इसमें क्या किया है, एक कप ही चीनी डाल दी है, यानी कि चीनी बूरा डाल दिया है, तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा और चन्द्रकला जब बनाएंगे तो उसमें मैनेज हो जाएगा। अब यहाँ पे हम आटा गूंदेंगे। आटा गूंदने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है दो कटोरी मैदा। अगर कप, कप से नापेंगे तो दो कप मैदा।
अब इसमें हम डालेंगे घी। तो मैंने यहाँ पे करीबन तीन चम्मच घी डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसको हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम बेकिंग पाउडर। अगर आप मीठा सोडा डाल रहे हैं तो मात्र दो से तीन चुटकी डालना, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। और बेकिंग पाउडर डालना तो आधा चम्मच भर करके डाल देना, इससे आपकी जो चंद्रकला है वो अच्छे से फूलेगी। अब सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिला देना है। अब यहाँ पे जब आटा को हम थोड़ा सा मुट्ठी में लेकर के देखेंगे कि आटा हमारा बंध रहा है कि नहीं बंध रहा है, यानी कि लड्डू टाइप का बंध रहा है, तो आपको पता चल जाएगा कि आटा का जो टेक्सचर है वो बिल्कुल सही आ गया है। अब ये देखिए, मैं आपको थोड़ा सा हाथ में बांध के दिखाती हूँ, आटा बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब इसमें हमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे और आटे को लगा लेंगे, यानी कि आटे को गूंद लेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं गूंदना है, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं। चलिए, और बिल्कुल रोटी जैसा भी नहीं गूंदना है, ये थोड़ा सा टाइट भी रहेगा और थोड़ा सा लूज भी रहेगा। बहुत ज़्यादा यानी कि आप लोग बहुत ज़्यादा नहीं, जैसे कि मैदे की पूड़ियाँ बनती हैं उस टाइप से टाइट गूंदे, वो मत गूंदना। अब यहाँ पे देखिए आटा हमारा अच्छे से लग गया है। अब इसको हम सेट होने के लिए छोड़ देंगे। कितनी देर के लिए? पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब आटे को हम फिर से मसल लेंगे थोड़ा सा। और ये देखिए कितना आटा सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है और बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं है। ये देखिए तो आटा बिल्कुल परफेक्ट लग चुका है। अब इसकी हम तोड़ेंगे लोइयाँ। तो ये देखिए इस तरीके से हम ले लेंगे और इसकी बराबर बराबर लोइयाँ हम इसकी तोड़ लेंगे। एक बार इसको आप बनाइएगा ज़रूर। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, दोस्तों से शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लेना। तो यहाँ पे देखिए मैंने लोइयों को तोड़ लिया है। अब इसकी एक लोई मैं लूँगी और ले करके इसको इस तरीके से हथेली से फैला दूँगी, ठीक है। क्योंकि अगर आप बेलना चाहें तो बेल भी सकते हैं, लेकिन थोड़ी इसकी जो पूड़ी टाइप की बनती है ना, थोड़ी सी मोटी रखनी होती है। अगर आप हाथ से इसको बनाएंगे पूड़ी इसकी तो ये तो मोटी भी रहेगी और ये जब आप इसको सेकेंगे तो ये फटेगी नहीं चंद्रकला। तो ये देखिए इस तरीके से आप हाथों से इस तरीके से फैला लीजिए, ये देखिए। और अगर बेलन से कर रहे हैं तो बिल्कुल हल्के हाथों से करना ताकि बहुत ज़्यादा पतली पूड़ी ना हो। अब यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें स्टफिंग। तो देखिए दोनों बराबर साइज़ की मैंने पूड़ियाँ सी बना ली है, छोटी छोटी सी टिकिया सी बना ली है। अब इसमें रख देंगे स्टफिंग, बहुत ज़्यादा मत रखना नहीं तो फिर ये फूटेगी, ठीक है, कम रखना, यानी कि करीबन आप एक छोटा चम्मच इसमें स्टफिंग रख देना। रखने के बाद में हम दूसरी पूड़ी इसके ऊपर से रख देंगे। और दोस्तों मैंने इसमें पानी भी लगाया था लेकिन वो क्लिप गड़बड़ हो गई है, थोड़ा सा पानी लगा लेना चारों तरफ, ठीक है। इसके बाद में दूसरी पूड़ी रखना। अब ये क्या होगा, इसको चारों तरफ से प्रेस कर देंगे तो ये अच्छे से दब जाएगी, यानी कि अच्छे से बंद हो जाएगी, तो फिर ये सेकने में फूटेगी नहीं। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से इसको गोंठ लेना है। ये देखिए आपको क्या करना है, एक तरफ से इसको प्रेस करना है और इसको उलटते जाना है। ये देखिए इस तरीके से आपको फोल्ड करते जाना है, तो ये अपने आप से ये लेयर इसकी बनती जाएगी। ये देखिए इस तरीके से आपको गूंथना है।
तो इस तरीके से ये चंद्रकला आप घर में बनाइए, खाइए, मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी है। और ये जो चंद्रकला की मिठाई होती है दोस्तों, इसको आप आराम से दो महीने, तीन महीने आराम से रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैं इसको दबाती गई और इसको अंदर तरफ फोल्ड करती गई। अंदर तरफ भी फोल्ड करना है तो अच्छे से दबाना है ताकि ये खुले नहीं। अब आप देखिए, बिल्कुल अच्छा सा शेप इसका आ चुका है और अच्छे से इसके फोल्ड बने हैं। चलिए तो इसको रखती हूँ प्लेट में और मैं आपको एक और दिखा देती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। ये देखिए, आपको थोड़ा कठिन लग रहा होगा, पता नहीं कैमरा कैमरा मेरा कैप्चर कर रहा है नहीं कर रहा, तो बिल्कुल अच्छा बना, परफेक्ट बना है। चलिए इसको रखते हैं हम प्लेट में और इसी तरीके से मैं आपको एक और दिखा दूँ। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको टिकिया बनानी है और फिर वही स्टफिंग रखनी है और इसमें भी आपको पानी लगाना है टिकिया में। मैंने पहले से ही पानी लगा लिया था, ठीक है। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, दूसरी पूड़ी इसके ऊपर रख देनी है और चारों तरफ से इस तरीके से आप इसको चिपका दीजिए। ये देखिए, अब चिपकाने के बाद में आपको क्या करना है, उसी तरीके से आप प्रेस करिए इसको एक साइड से और इस तरीके से फोल्ड करते जाइए। तो इस तरीके से अगर आप इसको बनाएंगे, ये देखिए प्रेस करिए, उंगली की मदद से प्रेस करिए और इसको फोल्ड करते जाएंगे लगातार, तो अपने आप से ये इसकी जो जो डिज़ाइन है वो बनती चली जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इसे बनाना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए, ये दूसरा भी चंद्रकला बन करके वो तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैं सारे चंद्रकला को बना लूँगी और बनाने के बाद में ये देखिए मैंने सारे चंद्रकला बना लिए हैं। अब इसको हम सेकेंगे, अभी और बनाऊंगी, अभी तब तक हम क्या करेंगे, ये जो चार है ना, इसको हम सेकने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में लिया है ऑयल, रिफाइंड ऑयल। अब इसमें हम, आप चाहे तो घी में भी सेक सकते हैं, और बिल्कुल गैस का फ्लेम धीमा कर देंगे। जब हल्का तेल गर्म हो जाएगा, ये ऑयल हल्का सा गर्म होगा, तब हम इसमें चंद्रकला डाल देंगे। और डालने के बाद में आपको कलछी वगैरह कुछ नहीं लगाना है, आप इसमें डाल दीजिए। जब ये सिक जाएगा एक साइड से तो ये अपने आप से तेल के ऊपर तैरने लगेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको पकाना है, आप तेज़ फ्लेम बिल्कुल मत करना, नहीं तो फिर क्या होगा, ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएंगे, ऊपर से सिक जाएंगे, पर अंदर कच्चा रह जाएगा। तो ये देखिए, जब ये ऊपर तैरने लगे तब आप इसको इस तरीके से कलछी की मदद से इसको पलट दीजिए। पलटेंगे तो ये दूसरी साइड भी सिक जाएगा। तो इसी तरीके से आपको उलट पलट करके दोनों साइड पे सेक लेना है। अब यहाँ पे ये सेक चुके हैं तो थोड़ा सा फिर गैस का फ्लेम तेज़ कर लेना और इसका कलर डार्क कर देना तेज़ आंच पर, और उसके बाद में इसको आप निकाल लीजिए। ये देखिए मैं यहाँ पे चंद्रकला निकाल रही हूँ, अच्छे से सिक चुका है, ये देखिए, है ना। तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से सारी चंद्रकला बना लेंगे और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे सारे चंद्रकला हमारे जो है वो बनके तैयार हो चुका है।
और इसे आप दोस्तों दीपावली में कभी भी बना सकते हैं, कोई भी फेस्टिवल हो या ऐसे ही मन कर रहा है मीठा खाने का तो ऐसे ही बना लीजिए। अब यहाँ पे जो चाशनी है, इस चाशनी में आपको थोड़ा सा क्या करना है, इस चंद्रकला को डिप कर देना है। आप चाहें अगर चाशनी जैसे कि मीठा नहीं खाना चाहते हैं बहुत ज़्यादा तो आप इसको ऐसे ही स्टोर कर सकते हैं, ऐसे ही खा लीजिए। लेकिन अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं चाशनी टाइप की तो इसमें आप चाशनी में डिप करिए। बस बहुत ज़्यादा आपको रखना नहीं है, आप ऐसा मत करना कि दो से चार मिनट इसको छोड़ दें, नहीं, इसको डिप करिए और बाहर बाहर निकाल लीजिए। तो ये बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं आपके चंद्रकला। मैंने सारे चंद्रकला को बाहर निकाल दिया है, ठीक है। अब इसको आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए बिल्कुल क्रंची, क्रिस्पी और अच्छा सा मीठा स्वाद इसका अंदर तक सिक गया है, इसका एक एक लेयर भी खुल गया है। तो इस तरीके से आप चंद्रकला को बनाइए। और यहाँ पे देखिए ये मैंने डाल दिया है थोड़ा सा कतरन, तो ये मैंने थोड़ा सा पिस्ता की कतरन डाल दी है। अगर आपके पास में केसर हो तो केसर के एक एक इसमें लगा दीजिए और भी लुकिंग वाइज हो जाएगा। तो ये नाश्ता कैसा लगा है?
तो इस।
इसको आप जब ये ठंडा हो जाए तो डब्बे में भर करके आराम से चाहे बाहर रख दें चाहे फ्रिज में रखिए, आराम से इसको एंजॉय करिए महीने दो महीने।